आज की क्लास होने वाली है प्रैक्टिस वाली क्लास। बढ़िया से प्रैक्टिस करेंगे। सौ वाक्य ऐसे बताऊँगी जिनकी हिंदी आपको ऑलरेडी आती है, जिनकी जिनको आप हिंदी में ऑलरेडी इस्तेमाल करते हो। पर अब से आप मुझे प्रॉमिस करो कि आप इन वाक्यों की अंग्रेज़ी में इस्तेमाल करने की कोशिश करोगे। क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy. मैं हूँ प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि आगे के आने वाले क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप समय पर आकर के क्लासेस को अटेंड कर पाए। क्लास को शुरू करते हैं। कुछ करो। डू समथिंग डू समथिंग है ना? कुछ करो। जैसे होता है ना कि कोई पढ़ाई लिखाई कुछ नहीं है, ऐसे ही बैठे हुए हैं, बस दिन दिन काट रहे हैं तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं कि अरे कुछ कर लो, है ना? कुछ करो डू समथिंग कुछ कहो सेम उसी तरीके से। अब यहाँ पर क्या हो गया? यहाँ पर जो हमारा एक्शन है वो बदल गया। वो अभी कहने की बात कर रहे हैं। इसके पहले वाले में क्या? कुछ करने की बात कर रहे थे। अब हम कुछ बोलने की बात कर रहे हैं तो कहेंगे से समथिंग क्या कहेंगे? से समथिंग अब देखो यहाँ पर डू लगा है, यहाँ पर से लगा है। समथिंग और समथिंग जो है दोनों जगह पर कॉमन है सेम है। तो क्या से को हटा करके हम अगर कोई और एक्शन वर्ब लगा दें तो ये काम करेगा? चलिए चेक करते हैं। कुछ खेलो, कहेंगे प्ले समथिंग है ना? कुछ खा लो ईट समथिंग सो लो, नहीं चलेगा, क्योंकि समथिंग नहीं लगेगा सोने के साथ, है ना? सोने का स्लीप होता है स्लीप समथिंग नहीं होगा। राइट तो हम एक्शन वर्ब जो है यहाँ पर दूसरा कोई लगा करके भी यहाँ पर काम हम कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि वो एक्शन किस चीज़ को दर्शाता है राइट चलो। उसे बुलाओ कॉल हिम उसे बुलाओ कॉल हिम यहाँ पर हिम लगा हुआ है मतलब साफ़ है कि पुरुष की बात हो रही है, किसी मेल को बुलाने की बात हो रही है, किसी पुरुष को बुलाने की बात हो रही है। अब यही सेम बात हमें किसी महिला को बुलाने के लिए बोलना हो तो कहेंगे कॉल हर क्या कहेंगे? कॉल हर ठीक है? फिर है स्टॉप हिम उसे रोको स्टॉप हिम है ना? और ये हिम लगा हुआ है मतलब क्लियर है किसी पुरुष की बात हो रही है? महिला की बात करनी होती तो कहेंगे स्टॉप हर क्या कहेंगे? स्टॉप हर इसे अनदेखा करो इग्नोर इट इसे अनदेखा करो इग्नोर इट इग्नोर करने का मतलब होता है जो चीज़ है उसमें ध्यान नहीं देना, है ना? कि इग्नोर करो, छोड़ो, हटाओ हाँ रहने दो, है तो रहने दो, क्या दिक्कत है? इग्नोर इट है ना? मुझे पहले से ही पता था आई ऑलरेडी मुझे पहले से ही पता था आई ऑलरेडी न्यू है ना? मुझे पहले से पता है, कहेंगे आई ऑलरेडी नो ठीक है? मुझे अगर यहाँ पर है लगा हुआ होगा तो नो होगा, था लगा हुआ है तो न्यू होगा। ठीक है? ये टेंसेस वाले पे डिपेंड करता है। टेंसेस की क्लास अगर आपने अभी तक नहीं की है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ज़रूर कर लीजिएगा।
ये आप पर निर्भर करता है, it is up to you. ये आप पर निर्भर करता है, it is up to you. ये जो इट्स है अपोस्ट्रोफी वाला, यही टूट करके इट इज बनता है। तो मैंने तोड़ के नहीं लिखा, मैंने सिंपली इसको अपोस्ट्रोफी के साथ लिख दिया, तो ये इट्स बन गया। इसको आप इट्स पढ़ सकते हैं, इट इज भी पढ़ सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। उन्हें बताओ, टेल देम। उन्हें बताओ, टेल देम। उसे रोको, स्टॉप हिम। यहां रहो, स्टे here. स्टे here, यहां रहो, स्टे here. इसे बाहर ले जाओ, टेक इट आउटसाइड। इसे बाहर ले जाओ, टेक इट आउटसाइड। मैं आपको बताऊंगा, आई विल टेल यू। मैं आपको बताऊंगा, कहेंगे आई विल टेल यू। इसे पकड़ो, होल्ड दिस। होल्ड दिस। एक घूंट लो या एक घूंट पी लो, कहेंगे टेक अ सिप। क्या कहेंगे? टेक अ सिप। वो दोनों, बोथ ऑफ देम। वो दोनों, बोथ ऑफ देम। इसे ले चलो, कैरी दिस। इसे ले चलो, कैरी दिस। अभी नहीं, नॉट नाउ। अभी नहीं, नॉट नाउ। हम दोनों, बोथ ऑफ अस या वी बोथ। वी बोथ। ये ना वाक्य के शुरुआत में एक बार लगता है, एक बार अंत में लगता है। हम दोनों करके अगर आप वाक्य का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये डिपेंड करता है कि इससे बड़ा जो वाक्य बनेगा वो किस टोन का बन रहा है, तो डिसाइड होगा ये हम दोनों लगेगा या हम दो, आ, बो, बोथ, वी बोथ लगेगा या बोथ ऑफ अस लगेगा। ठीक है। एक झपकी ले लो, टेक अ नैप। एक झपकी ले लो, टेक अ नैप। देखो नैप का मतलब होता है झपकी लेना। झपकी का मतलब समझ में आता है, जब हम बहुत थके हुए हैं और थोड़ी देर लेट करके आराम कर लेते हैं, मुश्किल से पंद्रह मिनट, ये झपकी हो गई। नींद नहीं है ये, झपकी है बस। ठीक है, तो टेक अ नैप, एक झपकी ले लो, टेक अ नैप। इतनी जल्दी, सो सून, इतनी जल्दी, सून का मतलब होता है जल्दी, है ना, सो सून। मैं नहीं करूंगा, आप कह सकते हैं आई वोंट, या कह सकते हैं आई वोंट डू इट। मैं नहीं करूंगा, आई वोंट डू। ठीक है, ये अच्छा है, इट इज नाइस। ये अच्छा है, इट इज नाइस। उसे देखते जाना, सी हिम ऑफ। उसे देखते जाना, सी हिम ऑफ। नया क्या है, व्हाट्स न्यू। नया क्या है, व्हाट्स न्यू। फिर से सोच लो, थिंक अगेन। फिर से सोच लो, थिंक अगेन। मेरी तरफ देखो, लुक एट मी। मेरी तरफ देखो, लुक एट मी। मुझे पता है, आई नो। मुझे पता है, आई नो। हिलो मत, डोंट मूव। हिलो मत, डोंट मूव। इसी तरह करो, डू द सेम।
इसी तरह करो, डू द सेम. ऐसा करो, डू सो. ऐसा करो, डू सो. मुझे धक्का मत दो, डोंट पुश मी। पुश का मतलब होता है धक्का देना, ठीक है? तो मुझे धक्का मत दो, डोंट पुश मी। उसे मेरे पास भेजो, send him to me. Send him to me. ध्यान से जाओ, गो केयरफुली। गो केयरफुली। मुझे कुछ पूछना है, I want to ask something. जैसे आप लोग मुझे कमेंट नहीं करते हो कि मैम मुझे कुछ पूछना है, या व्हाट्सएप मैसेज करते हो, टेलीग्राम पे मैसेज करते हो कि मुझे कुछ पूछना है, अब से लिख के भेजोगे I want to ask something, ये वाली लाइन लिख के भेजोगे, ठीक है? पूछना अभी भी है, लेकिन अभी क्या लिखेंगे, अंग्रेजी में लिख के भेजेंगे, I want to ask something, ठीक है? मेरा हाथ छोड़ो, लीव माई हैंड। मेरा हाथ छोड़ो, लीव माई हैंड। मुझे बताना, let me know. Let me know. मैं नहीं सोऊंगा, आई वोंट स्लीप। मैं नहीं सोऊंगा, आई वोंट स्लीप। मुझे अकेला छोड़ दो, leave me alone. Leave me alone. आपको खेद होना चाहिए, यू शुड बी सॉरी। तुम्हें शर्मिंदा होना चाहिए, यू शुड बी सॉरी। तुम्हें माफी मांगने लायक होना चाहिए, यू शुड बी सॉरी, है ना? इन सारे की जगह पे यूज कर सकते हैं इसको। ये मेरा नहीं है, दिस इज नॉट माइन। ये मेरा नहीं है, दिस इज नॉट माइन। सीधा मुद्दे पर आओ, कम टू द पॉइंट। सीधा मुद्दे पर आओ, कम टू द पॉइंट। मैं क्या करूं, व्हाट डू आई डू। मैं क्या करूं, व्हाट डू आई डू। एक मिनट रुकिए, जस्ट अ मिनट। एक मिनट रुकिए, जस्ट अ मिनट, या कह सकते हैं वेट अ मिनट, ठीक है? चुपचाप निकल जाओ, go out quietly. Go out quietly. किसी और के जैसा, as someone else. As someone else. जल्दी बाहर जाओ, गो आउट क्विकली। क्या कहेंगे? गो आउट क्विकली। तो सुनिए, सो लिसन। कम बोला करो, स्पीक लेस। कम बोला करो, स्पीक लेस। रोना बंद करो, स्टॉप क्राइंग। रोना बंद करो, स्टॉप क्राइंग। हंसना बंद करो, स्टॉप लाफिंग। सिंपल है ना? स्टॉप लाफिंग। अंदर मत जाओ, डोंट गो इनसाइड। बहुत अच्छा, वेल डन। बहुत अच्छा, वेल डन। शुक्रिया कहो, से थैंक यू। क्यों मिलना है? वाई टू मीट। कब मिलना है? व्हेन टू मीट। तो क्या? सो व्हाट। वो परेशान है, शी इज अपसेट। वो परेशान है, शी इज अपसेट। किस समय पर? एट व्हाट टाइम। किस समय पर? एट व्हाट टाइम। वो कमरे के अंदर आया, he came into the room. वो कमरे के अंदर आया, he came into the room. मैं अभी अभी आया, आई जस्ट केम।
मैं अभी अभी आया। I just came. उसने उसे बुलाया। He called him. उसने उसे बुलाया। He called him. हम जानते हैं। We know. मुझे ये पसंद है। I like it. ये लंबा है। This is long. थोड़ा पानी। Little water. दूसरी बुक किताबें या अन्य पुस्तकें। Other books. मैंने उसे उठाया। I picked it. मेरा एक सवाल है। I have a question. आराम करो। Take rest. उसने ये कहा। She said it. मेरे पास कुछ पेन है। I have some pens. मैंने उसे देखा। I saw him. उन्होंने ये कर दिया। They did it. तब मैं आऊंगा। Then I will come. वो मेरा बैग है। That is my bag. ये उनका घर है। It is their house. वहां मेरा बैग है। There is my bag. उन्हें बुलाओ। Call them. ये मेरा पेन है। This is my pen. ये सीढ़ियों से ऊपर है। It is upstairs. इसका इस्तेमाल करो। Use it. बहुत अच्छा। Very good. मैं दौड़ रहा था। I was running. मुझे अपना मोबाइल मिल गया। I got my mobile. हम लोग जाते हैं। We go. तुम जाओ। You go. तुम्हारी किताब है। Your book. ये नीचे गिर गया। It fell down. मैं रोज स्कूल जाता हूं। I go to school every day. मैं पुणे से हूं। I am from Pune. उसने मुझे एक तोहफा दिया। He gave me a gift. हम खेल रहे थे। We were playing. उसके साथ जाओ। Go with him. वो पढ़ाई करेगा। He will study. तुम कहां जा रहे हो? Where are you going? वह कब आ रहा है? When is he coming? Clear? तो लीजिए, हो गई ना बैठे बिठाए हंड्रेड sentences की प्रैक्टिस, जो हिंदी में तो आपको पता थे, I am pretty sure, पर अंग्रेजी में भी अब आपको पता है। तो खुश हो जाइए इस बात से और खुश होकर के फटाफट से कमेंट करके मुझे बताइए कैसी लगी क्लास। बढ़िया लगी क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं Preeti ma'am. सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि आगे के आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप समय पर आकर के क्लासेस को अटेंड कर पाए। इसके साथ ही अगर आप करना चाहते हैं कोई कोर्स, जैसे कि बेसिक से प्रो, ये Spoken English का कोर्स है, English writing, English grammar, English reading, या आप लेना चाहते हैं हमारी ई बुक्स, तो आप हमारी ऐप Sanreeti English Academy को डाउनलोड और इंस्टॉल जरूर करिएगा गूगल प्ले स्टोर से। वहां पर आपको फ्री और पेड दोनों तरह की क्लासेस मिल जाती हैं, तो आप दोनों में से जो चाहें वो क्लास को अटेंड कर सकते हैं।
इसके अलावा ये वाला नंबर जो है, ये नंबर हमने, हमारी हेल्पलाइन नंबर है। इस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज के ज़रिए हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आप पूछ सकते हैं कि आपको कौन सी कोर्स करनी चाहिए, कोई दिक्कत हो पेमेंट करने में तो वहाँ पर आप बता सकते हैं। इसके अलावा हमारी ई बुक्स इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं। ये पीडीएफ वाली किताबें होती हैं तो आप इनको जब भी लें, डाउनलोड ज़रूर कर लें। व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल हमारा ज्वाइन कर लें ताकि रोज के आने वाली क्लासेस आपको मिल पाए और आप अपने घर पे कंफर्ट जोन में बैठ करके हमारी क्लासेस को अटेंड करके अंग्रेज़ी सीख पाए। तो मैं आपसे मिलूँगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.